Hello everyone, welcome to the channel Tutorbox. Now we are discussing the mechanism of erection of the penis. अब हम क्या डिस्कस करेंगे? Mechanism of erection of the penis. तो यहाँ पर देखिए इरेक्शन की जो मैकेनिज्म है पेनिस की, उसमें कौन हेल्प करता है? उसमें सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम दोनों ही हेल्प करते हैं। So who are helping? Sympathetic and parasympathetic nervous system. Parasympathetic nervous system and sympathetic nervous system. Okay, so parasympathetic nervous system originate कहाँ से होता है? ये सैक्रम से ओरिजिनेट हो रहा है। और जो सैक्रम, सैक्रम में जो पैरासिम्पैथेटिक फाइबर्स हैं, यहाँ पर क्या होगा बेसिकली, कब होगा? जब भी कोई टच सेंसेशन या कोई भी sexual arousal kind of thing होगी, okay, sexual arousal kind of thing होगी, तो उस टाइम पर क्या होगा, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के जो फाइबर्स हैं वो एक्टिवेट हो जाएंगे। और वो एक्टिवेट होकर करेंगे क्या, वो दो चीजें करेंगे। यहां पर कॉर्पोरा कैवर्नोसा है हमारे पास में, क्या है? Corpora cavernosa. So corpora cavernosa में हमारे पास में ब्लड वेसल्स हैं और ब्लड साइनस है। क्लियर? दो चीजें आप समझिए, यहां पर ब्लड वेसल्स हैं और ब्लड साइनस है। अब यहां पर देखिए जो ब्लड वेसल्स हैं, तो ब्लड वेसल्स की, ये ब्लड वेसल्स है और ये ब्लड वेसल्स की क्या हो गई, वॉल हो गई। अब यहां पर क्या करता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम के जो फाइबर हैं वो क्या रिलीज करवाते हैं, they releasing nitric oxide. They releasing what? Nitric oxide. ये क्या रिलीज करते हैं, नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज करते हैं। सो नाइट्रिक ऑक्साइड जब रिलीज होगी तो nitric oxide is basically a vasodilatory substance, vasodilatory substance. Okay, और ये वासोडाइलेटरी सब्सटेंस है तो ये वॉल को क्या करेगी, रिलैक्स करेगी। वॉल रिलैक्स होगी तो वॉल में क्या हो जाएगा, उसका डायामीटर इंक्रीज हो जाएगा। अगर ये डायामीटर इसका इंक्रीज हो गया, डायामीटर इंक्रीज हो गया तो यहाँ पर ब्लड वेसल्स में काफ़ी ज़्यादा ब्लड आ सकता है। तो अब जो ब्लड वेसल होगी वो कैसी हो जाएगी, ऐसी। अगर वो ब्लड वेसल ऐसी होगी तो इसका डायमीटर बढ़ गया, इसका मतलब यहाँ पर इतना इतना जो ब्लड है वो एक्स्ट्रा आ जाएगा। क्लियर? अगर इतना ब्लड और एक्स्ट्रा आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, थोड़ा स्टिफ हो जाएगा। पेनिस कैसा हो जाएगा, थोड़ा स्टिफ हो जाएगा। दूसरा क्या होगा, ब्लड साइनस जो है, ये जो हमारे ब्लड साइनस है, इस ब्लड साइनस की वॉल को भी क्या करेंगी, ये रिलैक्स करेंगी। क्यों रिलैक्स करेंगी? क्योंकि यहां पर नाइट्रिक ऑक्साइड रिलीज होगा। ब्लड साइनस में also there is a release of nitric oxide, और नाइट्रिक ऑक्साइड वासोडाइलेटरी सब्सटेंस है, और वासोडाइलेटरी सब्सटेंस होगा तो ये क्या करेगा, डायलेशन करेगा। डायलेशन करने से क्या होगा, डायमीटर इंक्रीज हो जाएगा और excess amount of blood, blood जो है, एक्सेस अमाउंट ऑफ ब्लड जो है यहां पर पहुंचेगा। तो इसी वजह से पेनिस के अंदर क्या हो जाएगा, इरेक्शन आ जाएगा। दोनों ही चीजें ultimately causing what, stiff, stiff बना देगी पेनिस को, making stiff to penis and It ultimately lead to erection. इससे क्या आ जाएगा, इरेक्शन आ जाएगा। तो एक तो ये मदद कर रही है, दूसरा अब यहां पर देखिए जनरली आपने देखा होगा सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक अपोजिट वर्क करते हैं, बट यहां पर पैरासिम्पैथेटिक और सिंपैथेटिक दोनों मिलकर वर्क कर रहे हैं। तो याद रखिए जब सेक्सुअल अराउजल होता है और सेक्सुअल इंटरकोर्स होता है, उस केस में सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक दोनों भाई भाई की तरह काम करते हैं, अदरवाइज दोनों एक दूसरे के दुश्मन की तरह काम करते हैं बॉडी में। अब यहां पर देखिए पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम किस में हेल्प करता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इजेकुलेशन में हेल्प करता है। सो इजेकुलेशन में क्या होगा, ये यहां पर हमारा क्या है, this is particularly urinary bladder, ये क्या है हमारा यूरिनरी ब्लैडर है। ओके, सो यहां पर क्या होगा, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम हमें क्या कहां मिल रहा है, जो लंबर एरिया है हमारा स्पाइनल कॉर्ड में, वहां पर जो फाइबर्स अवेलेबल हैं किसके, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम के, वो एक्टिवेट हो जाएंगे और वो एक्टिवेट होकर क्या करेंगे, यूरिनरी ब्लैडर, यूरिनरी ब्लैडर को क्या कर देंगे, कॉन्स्ट्रिक्ट कर देंगे। यहां पर जो मसल्स मिलती है यूरिनरी ब्लैडर पर, यहां पर जो हमें मसल्स मिलती हैं वो क्या हो जाएंगी, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएंगी। तो उसकी वजह से क्या होगा, यूरिन जो है, यूरिन जो है यूरिथ्रा में नहीं मूव होगा। अगर यहाँ पर जो यूरिनरी ब्लैडर पे जो स्फिंक्टर मिल रहा है, स्फिंक्टर जो हमें मिल रहा है, ये क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा। तो कॉन्ट्रैक्शन होने से क्या होगा, यूरिन जो है यूरिथ्रा में नहीं आएगा। तो क्या होगा, फर्स्ट क्या होगा, urine not move into urethra. और सेकंड क्या होगा, सीमन जो है, सीमन जो रिलीज होगा वो यूरिनरी ब्लैडर में नहीं जाएगा। Semen not move into urinary bladder. Further third point क्या है इसमें, सो बिफोर इजेकुलेशन क्या होगा, there is starting of peristaltic movement. ये पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट स्टार्ट करवाएगा, पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट जो है वो स्टार्ट होंगे। पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहां कहां स्टार्ट होंगे, द फर्स्ट वन इज जो हमारा एपिडिडाइमिस है, जहां से पर्टिकुलरली एपिडिडाइमिस से ही हमारा क्या आ रहा है, सीमन आ रहा है, तो एपिडिडाइमिस में स्टार्ट होगा, epididymis. Second seminal vesicle, third हमारा वास डिफरेंस, फोर्थ जो इजेकुलेटेड डक्ट एंड प्रोस्टेट। तो इन सब की वजह से क्या होगा, इमिशन ऑफ, इन सब की वजह से क्या होगा, emission of semen. This ultimately lead to the emission. ये सब क्या करेंगी, इमिशन कॉज करेंगी। इमिशन क्या है बेसिकली, इमिशन बेसिकली इजेकुलेशन से पहले सीमन का थोड़ी सी मात्रा में रिलीज होना। इमिशन क्या है, सीमन का थोड़ी सी मात्रा में रिलीज होना ही इमिशन है। ओके, तो कुछ कुछ जो मेल होते हैं उनमें नॉक्टर्नल इमिशन भी होता है, जैसे कि हम जिसे कि स्वप्न दोष भी बोलते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए इस तरह से इमिशन हो चुका है। अब यहाँ पर मैंने आप लोगों को बताया था बल्बो स्पंजियोसस मसल्स बताई थी, इश्कियो कैवर्नोसस मसल बताई थी, एज वेल एज यहाँ पर पेनिस में हमें एक और मसल मिलती है, that muscle name is superficial transverse perineus muscle, superficial transverse perineus muscle. तो ये तीनों ही मसल्स जो हैं उन पर पुडेंडल नर्व की सप्लाई होती है और ये पुडेंडल पुडेंडल नर्व की सप्लाई की वजह से ये क्या करेंगी, ये तीनों ही मसल इजेकुलेशन में हेल्प करेगी। क्लियर? तो जब सेक्सुअल इंटरकॉर्स कंप्लीट हो जाएगा, जब इजेकुलेशन हो चुका है स्पर्म का फीमेल के अंदर, ओके, या फिर इजेकुलेशन हो चुका है, तो उसके बाद क्या होगा, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम डीएक्टिवेट होगा और पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम डीएक्टिवेट होगा और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम भी डीएक्टिवेट होगा। तो यहां पर नाइट्रिक ऑक्साइड की रिलीज कम हो जाएगी, तो ब्लड की सप्लाई अब कम हो जाएगी, तो ब्लड की सप्लाई कम हो जाएगी तो जो पेनिस है वो कैसा हो जाएगा, फ्लेसिड हो जाएगा। पेनिस कैसा हो जाएगा, फ्लेसिड हो जाएगा, मतलब पेनिस का इरेक्शन खत्म हो जाएगा। क्लियर एवरीवन? तो आई होप यहां पर आप लोगों को MECHANISM OF PENIS ERECTION समझ में आ गया होगा। तो यहां पर देखिए एक डिसऑर्डर होता है मेल के अंदर जिसमें क्या होता है, पेनिस का इरेक्शन नहीं होता है। तो यहां पर देखिए जो पेनिस का जब इरेक्शन नहीं होगा तो इसके लिए कुछ मेडिसिन्स आती हैं, वो मेडिसिन क्या करती हैं बेसिकली, आपने नाम सुना होगा वयाग्रा का, आपने नाम सुना होगा किसका, वयाग्रा का। और वयाग्रा के अंदर कौन सी ड्रग होती है, वयाग्रा के अंदर होती है Sidenafil citrate. Okay, sildenafil citrate. Sidenafil citrate क्या करती है बेसिकली, Sidenafil साइट्रेट का मैकेनिज्म ही यही है कि वो क्या करती है, it cause release of nitric oxide. Sildenafil citrate क्या करती है, कॉर्पस कैवर्नोसा पे जाकर नाइट्रिक ऑक्साइड के रिलीज को बढ़ाती है। ओके, तो नाइट्रिक ऑक्साइड की रिलीज अगर बढ़ जाएगी तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पेनिस के अंदर इरेक्शन आ जाएगा, क्योंकि मैं मैकेनिज्म तो मैं नाइट्रिक ऑक्साइड की आप लोगों को समझा ही चुका हूँ। तो Sidenafil साइट्रेट का यूज यही है जो कि पेनिस के इरेक्शन में काम आती है। सो ERECTILE DYSFUNCTION में ये ड्रग काम आती है और जो इसके कंजेनर और भी जो ड्रग्स हैं वो सब इसी में ERECTILE DYSFUNCTION में काम आती है। तो आई होप आप लोगों को यहाँ पर मैकेनिज्म भी समझ में आ गई होगी। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन मैंने आप लोगों से डिस्कस किए हुए हैं about the penis anatomy as well as mechanism action of penis erection. Clear? तो उन MCQ के आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखें और अगर आप लोगों को लगता है कि ये लेक्चर यूजफुल है तो इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक शेयर करिए। जय भारत, जय हिंद।